नमस्कार, मैं हूं शिवानी, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सावन की पहले सोमवारी पर शिव भक्तों ने तोड़ा रिकॉर्ड। नेहा बनी 10वीं की परीक्षा में स्टेट टॉपर। बिहार में IB का अलर्ट, इन जिलों में अतिरिक्त पुलिस बल की तैनाती। 10वीं के पाठ्यक्रम में जुड़ेंगे ये नए विषय। ईशान किशन आज मना रहे हैं अपना 24वां जन्मदिन। अब चलिए बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सावन की पहली सोमवारी पर शिव भक्तों ने तोड़ा रिकॉर्ड। पूरे एक महीने शिव भक्तों की गूंज प्रदेश के हर छोटे बड़े शिवालय में सुनने को मिलेगा। वहीं आज सावन महीने की पहली सोमवारी पर राज्य भर में भक्तों की भारी भीड़ देखने को मिली। राजधानी पटना की बात करें तो यहाँ के सभी छोटे बड़े शिवालय सुबह से ही शिव भक्तों से खचाखच भरे हुए हैं। पटना के बैकचपुर मंदिर में सुबह से ही लोग जलाभिषेक कर रहे हैं। इसके अलावा बिहटा के बिटेश्वरनाथ मंदिर और बाज के उमानाथ मंदिर के साथ साथ सोनपुर के बाबा हरिहरनाथ मंदिर में भी बड़ी संख्या में श्रद्धालु उमड़े हैं। वहीं देवघर के बाबा वैद्यनाथ मंदिर में पहली सोमवारी को बड़ी तादाद में भक्त पहुंचे हैं। मालूम हो कि सावन की सोमवारी का विशेष महत्व माना जाता है, ऐसे में भक्तों की भारी भीड़ लाजमी है। नेहा बनी 10वीं की परीक्षा में स्टेट टॉपर। बीते दिन ICSE board ने देश भर में 10वीं का परिणाम जारी किया। इस परीक्षा परिणाम में बिहार से एक बेटी और एक बेटे दोनों ने ही कमाल कर दिया है। बीते दिन जारी किए गए ICSE द्वारा 10वीं के रिजल्ट में पटना के कार्मेल स्कूल की नेहा 99.6% अंक हासिल कर स्टेट टॉपर बनी है। वहीं देश भर में इन्होंने दूसरा स्थान प्राप्त किया है। वहीं बिहार के पूर्णिया जिले से आने वाले ऋषभ कलानी ने 10वीं परीक्षा में ऑल ओवर इंडिया में तीसरा स्थान प्राप्त किया है। वहीं यह बिहार के दूसरे टॉपर बने। ऋषभ कलानी को 500 में 497 मार्क्स मिले हैं। देश भर में दूसरा स्थान प्राप्त करने वाले स्टेट टॉपर नेहा बेहद खुश हैं। उन्होंने कहा कि हमने अच्छे मार्क्स के बारे में जरूर सोचा था, लेकिन मैं स्टेट टॉपर बनूंगी ये नहीं सोचा था। वहीं इन दोनों ही टॉपरों के घर में खुशी का माहौल है। बिहार के कैप्टन आनंद शहीद। आज सुबह सुबह जब इस खबर पर लोगों की निगाहें पड़ी तो हर कोई सहम गया। बिहार के भागलपुर जिले के चंपानगर के निवासी कैप्टन आनंद शहीद हो गए हैं। दरअसल जम्मू कश्मीर के मेंढर सेक्टर में ग्रेनेड ब्लास्ट की घटना में LOC पर ड्यूटी के तैनात सेना के कैप्टन और JCO सहित दो लोग शहीद हो गए हैं। जानकारी के मुताबिक पुंछ जिले के मेंढर सेक्टर में जब सैनिक नियंत्रण रेखा पर अपनी ड्यूटी कर रहे थे, उसी दौरान अचानक से एक ग्रेनेड विस्फोट हुआ। इस विस्फोट में कई जवानों को चोटें आई हैं। वहीं इलाज के दौरान एक अधिकारी कैप्टन आनंद और JCO ने दम तोड़ दिया है। शहीद होने वाले सैन्य कर्मियों की पहचान कैप्टन आनंद और नायब सूबेदार भगवान सिंह के रूप में हुई है। इस मामले में कोर्ट ऑफ इंक्वायरी के आदेश दे दिए गए हैं। वहीं इस मामले में विस्तृत जानकारी की प्रतीक्षा की जा रही है। किसानों को इस दिन बारिश दे सकती है अच्छी खबर।
बिहार में मौसम विभाग द्वारा लगातार पूर्वानुमान जारी किए जा रहे हैं, लेकिन मानसून अपनी बारिश की बौछारों से भिगाने को तैयार नहीं है। किसान भी अपने फसल को लेकर चिंतित हैं। धान की रोपनी पर इसका असर पड़ रहा है, लेकिन मौसम विभाग द्वारा जारी पूर्वानुमान से कहा जा रहा है कि बिहार में 20 जुलाई से अच्छी बारिश के आसार हैं। इससे पहले मौसम विभाग द्वारा पूर्वानुमान में कहा गया था कि राज्य भर में 18 जुलाई से एक बार फिर से मानसून सक्रिय होगी। हालांकि अभी तक मिली खबर के अनुसार राज्य के कुछ ही क्षेत्रों में वो भी छिटपुट बारिश हुई है। हालांकि अब मौसम विभाग के अनुसार 18 और 19 जुलाई को कुछ इलाकों में बूंदाबांदी के बाद 20 जुलाई को प्रदेश के कुछ हिस्सों में तेज बारिश होगी। इस मामले पर राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसियों के साथ बिहार पुलिस की अहम बैठक। प्रधानमंत्री के आगमन पर पटना को दहला देने वाली साजिश नाकाम करने और मगरूब अहमद दानिश उर्फ ताहिर का विदेशी संगठनों के साथ तार जुड़ने के बाद जांच एजेंसियां लगातार जांच में जुटी हैं। इस मामले में अब बीते दिन राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसियां राजधानी पटना पहुंची। रॉ, ANI और IB की संयुक्त टीम ने बिहार ATS के प्रमुख के साथ करीब 1.5 घंटे तक बैठक की। इस दौरान टीम ने व्हाट्सएप चैट सहित अन्य ऐप पर हुई बातचीत के स्क्रीनशॉट समेत अन्य साक्ष्यों को देखा। इसके बाद टीम के अधिकारी विभिन्न पहलुओं पर जांच में जुट गए हैं। वहीं तीनों राष्ट्रीय सुरक्षा एजेंसियों के साथ हुई बिहार पुलिस की बैठक को गुप्त रखा गया था। 10वीं के पाठ्यक्रम में जुड़ेंगे ये नए विषय। बिहार के सरकारी विद्यालयों के 10वीं के पाठ्यक्रम में नया विषय जुड़ने जा रहा है। यह विषय है कृषि विज्ञान। दरअसल सरकार का मानना है कि गांव में रहने के बावजूद कई बच्चे धान और गेहूं जैसी फसलों को पहचान नहीं पाते हैं। वहीं अन्य फसलों और सब्जियों की जानकारी से भी दूर होते जा रहे हैं। इसी को ध्यान में रखकर राज्य सरकार परिवर्तन लाने जा रही है। आपको ये बताते चले कि केंद्र सरकार द्वारा राज्यों को जारी निर्देश के बाद बिहार सरकार ने यह पहल की गई है। वहीं पाठ्यक्रम तैयार करने की जिम्मेदारी बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर, राजेंद्र केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय पूसा, पशु विज्ञान विश्वविद्यालय पटना, SCERT जिला शिक्षा पदाधिकारी भागलपुर के अलावा कृषि विज्ञान केंद्र को कार्यक्रम समन्वयक और SCERT के निदेशक को सौंपी है। कृषि विभाग ने इनसे एक महीने के अंदर रिपोर्ट मांगी है। बिहार में IB का अलर्ट, इन जिलों में अतिरिक्त पुलिस बल की तैनाती। शिव भक्तों के लिए पवित्र सावन का महीना चल रहा है। इस दौरान कांवड़िया पथ और प्रमुख शिवालयों में सुरक्षा को लेकर पुलिस बल को अलर्ट किया गया है। जिस तरह से भक्तों की भीड़ उमड़ रही है, उसको देखते हुए विशेष शाखा ने सभी जिलों की पुलिस को अतिरिक्त सतर्कता और चौकसी बरतने को कहा है। कांवड़ियों के आने जाने के रास्ते और शिवालयों के आसपास कट्टरपंथी या असामाजिक तत्व किसी अनहोनी को अंजाम न दें, इसके लिए अतिरिक्त पुलिस बलों की तैनाती की गई है। खासकर सोमवार को विशेष सतर्कता बरतने को कहा गया है। पुलिस मुख्यालय ने भागलपुर, बांका, मुंगेर, मुजफ्फरपुर, मधेपुरा, मोतिहारी, जमुई, लखीसराय, शेखपुरा, सारण, बेगूसराय, बक्सर, मधुबनी, नवगछिया और वैशाली जिलों में अतिरिक्त बल की प्रतिनियुक्ति की है। इसके अलावा पटना और जमालपुर रेल पुलिस जिला को भी अलग से बल मुहैया कराया गया है।
पवन सिंह के नए गाने ने पहले ही दिन बनाया रिकॉर्ड। पूरे साल में शिव भक्तों को जिस एक महीने का इंतजार रहता है वह है सावन का महीना। यह पूरा महीना शिव भक्त भक्ति में लीन हो जाते हैं। जगह जगह भगवान भोले के मधुर संगीत भी सुनने को मिलता है। ऐसे में आपने भी कोई ऐसे गीत सुने होंगे। इस बीच भोजपुरी सुपरस्टार पवन सिंह का भी एक गाना रिलीज हुआ है जो काफी पसंद किया जा रहा है। आपको बता दें कि सावन स्पेशल गाना ले जात बाड़ू देवघर रिलीज हुआ है। पहली सोमवारी पर इस गाने ने रिलीज के साथ सोशल मीडिया पर धूम मचा दिया है। इस गाने पर अब तक 3 मिलियन से भी अधिक व्यूज आ चुके हैं। वेब म्यूजिक से रिलीज हुआ ये गाना अभी यूट्यूब पर नंबर 3 पर ट्रेंड कर रहा है। इसे पवन ने अपनी आवाज़ दी है और उनके साथ शिल्पी राज ने भी इसे गाया है। मुख्यमंत्री Nitsh kumar को किसान नेता राकेश टिकैत ने दी अहम सलाह। राजधानी पटना में प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित कर किसान नेता राकेश टिकैत ने एक साथ केंद्र सरकार सहित बीजेपी पर हमला बोला है और मुख्यमंत्री Nitsh kumar को अहम सलाह दी है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में किसान नेता ने कहा कि देश काफी नाजुक दौर से गुजर रहा है, यह सब भाजपा और केंद्र सरकार के कारण हो रहा है। ऐसे में जरूरी है कि विपक्ष एकजुट हो, मजबूत हो और आंदोलन करे। राकेश टिकैत ने बिहार के सीएम Nitsh kumar को अलग होने की सलाह दे डाली। उन्होंने Nitsh kumar को सलाह दी कि धीरे से निकल जाएं, नहीं तो बीजेपी इन्हें भी खा जाएगी। पहले पार्टी एवं संगठनों को तोड़ा जा रहा है, इसके बाद समाज को भी तोड़ने का प्रयास किया जाएगा। सुशील मोदी ने पीएफआई पर प्रतिबंध लगाने की बिहार सरकार से की मांग। पीएम मोदी के आगमन पर पटना को दहलाने की साजिश नाकाम जरूर रही, लेकिन आगे कोई बड़ी अनहोनी ना हो इसके लिए सुरक्षा एजेंसी सतर्क है। इस बीच पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी ने Popular Front of India PFI पर प्रतिबंध लगाने की मांग बिहार सरकार से की है। उन्होंने रविवार को ट्वीट कर कहा कि पीएफआई के सांप्रदायिक द्वेष को बढ़ावा देने वाली गतिविधियों में लिप्त होने के पर्याप्त प्रमाण मिले हैं। बिहार सरकार को केंद्र से परामर्श कर इस संगठन पर प्रतिबंध लगाना चाहिए। पीएफआई इस्लामी छात्रों के संगठन सिमी का बदला हुआ रूप है। इससे सीमावर्ती प्रदेश बिहार और पूरे देश की सुरक्षा को खतरा बढ़ा है। बिहार यूपी के बाद सहनी का निशाना झारखंड पर। विकासशील इंसान पार्टी के अध्यक्ष मुकेश सहनी की नजर बिहार और उत्तर प्रदेश के बाद अब झारखंड पर है। बीते दिन मुकेश सहनी रांची प्रेस क्लब में आयोजित कार्यक्रम में पहुंचे, जहां उन्होंने कहा कि अब झारखंड में भी निषाद समाज की पहचान नाव दौड़ेगी। मुकेश सहनी ने कहा कि झारखंड राज्य की स्थापना का उद्देश्य आदिवासियों, गरीबों, निषादों सहित पिछड़े लोगों का विकास करना था। झारखंड में राजनीतिक अस्थिरता के कारण अब तक सही ढंग से विकास नहीं हो पाया। मुकेश सहनी ने कहा कि झारखंड अब उम्र के हिसाब से युवा हो गया है, फिर भी इसका विकास नहीं हुआ। उन्होंने जोर देते हुए कहा कि यह निषादों के लिए और समस्या है। निषादों का मुख्य पेशा मछली पालना है, लेकिन झारखंड में नदियों की संख्या भी कम है। उन्होंने कहा कि वीआईपी झारखंड में अब महत्वपूर्ण विकल्प बनेगा।
द्रौपदी मुर्मू को वोट देकर खुश श्रेयसी सिंह ने Tejashwi की लगाई क्लास। आज यानी 18 जुलाई को देश के सबसे बड़े संवैधानिक पद राष्ट्रपति के लिए वोटिंग की गई। इसके लिए बिहार विधानमंडल में विधायकों में काफी उत्साह देखा गया। आपको याद होगा, आज से 2 दिन पहले शनिवार को Tejashwi यादव ने एनडीए की तरफ से राष्ट्रपति पद की उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू पर तंज कसा था, जिसके बाद खासकर भाजपा के नेताओं में इस बात को लेकर काफी नाराजगी देखने को मिली। Tejashwi के बयान पर प्रतिक्रियाओं की बाढ़ आ गई। इस बीच आज एनडीए उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू को वोट देने पहुंचे जमुई विधायिका श्रेयसी सिंह ने Tejashwi यादव द्वारा किए गए तंज पर नाराजगी जाहिर की है। उन्होंने कहा कि द्रौपदी मुर्मू ने मेहनत से यह स्थान हासिल किया है। पहले वह राज्यपाल रही, अब राष्ट्रपति बनने जा रही हैं। एक महिला होने के नाते इस बात की बेहद खुशी है कि देश की अगली राष्ट्रपति के रूप में उन्हें चुना जा रहा है। क्या Tejashwi यादव ने मानी पीएम मोदी की बात, वजन घटाने के लिए खेल रहे हैं क्रिकेट? बिहार के नेता प्रतिपक्ष और आईपीएल में फ्रेंचाइजी दिल्ली की तरफ से खेल चुके Tejashwi यादव ने बीते दिन अपने सोशल मीडिया अकाउंट से एक वीडियो साझा किया, जिसमें वो गली क्रिकेट खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस वीडियो को साझा करते हुए Tejashwi यादव ने कैप्शन में लिखा, जिंदगी हो या खेल, जीतने के लिए हमेशा खेलना चाहिए। जितना अधिक आप योजना बनाते हैं उतना ही आप मैदान पर प्रदर्शन करते हैं। उन्होंने कहा कि एक उम्र के बाद बल्ले और गेंद पर हाथ आजमाने में मजा आता है। यह अब अधिक संतोषजनक हो जाता है जब ड्राइवर, रसोइया, स्वीपर, माली और देखभाल करने वाले आपके साथी हों और आपको आउट करने और आपकी बॉल पर शॉट लगाने को आतुर हों। Tejashwi यादव द्वारा यह वीडियो साझा करने के बाद एक और बात चर्चे में है, वो है पीएम मोदी की सलाह Tejashwi को। दरअसल बिहार विधानसभा के शताब्दी समारोह खत्म होने के बाद जब सभी नेता पीएम को छोड़ने जा रहे थे, उस दौरान नरेंद्र मोदी ने Tejashwi को सलाह दी थी कि थोड़ा वजन कम करो। ऐसे में Tejashwi के क्रिकेट खेलने को उसी से जोड़कर देखा जा रहा है। ईशान किशन आज मना रहे हैं अपना 24वां जन्मदिन। बिहार में प्रतिभाओं की कमी नहीं है। आए दिन अलग अलग क्षेत्रों से कोई ना कोई शख्सियत बिहार से निकलकर देश भर में अपने और अपने राज्य बिहार का नाम रोशन करता है। उन्हीं में से एक है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भारतीय टीम और आईपीएल टीम मुंबई इंडियंस की तरफ से खेलने वाले सलामी बल्लेबाज ईशान किशन। ईशान किशन के क्रिकेट के आंकड़ों से पता चलता है कि वो कितने प्रतिभाशाली खिलाड़ी हैं। ईशान किशन का जन्म आज के दिन यानी 18 जुलाई 1998 को राजधानी पटना में हुआ था। ईशान अब नियमित तौर पर T20 format का हिस्सा है। ईशान ने अभी तक खेले गए 18 T20 मैचों में 31 की औसत और 132 के स्ट्राइक रेट से 532 रन बनाए हैं। आईपीएल की बात करें तो ईशान ने अभी तक खेले गए 75 मैचों में 132 के स्ट्राइक रेट से 1870 रन बनाए हैं। यही नहीं, आईपीएल 2022 में मुंबई इंडियंस ने उन्हें 15 करोड़ 25 लाख रुपए की सबसे ऊंची कीमत में खरीद कर रिकॉर्ड बना दिया। देश भर में कोरोना संक्रमण के मामले में आई गिरावट।
बिहार में बढ़ रहे कोरोना संक्रमण के मामले जरूर डराने लगे हैं, लेकिन आज जारी किए गए रिपोर्ट में देश भर में कोरोना संक्रमण के मामले में गिरावट आई है। अगर सिर्फ राजधानी पटना की बात करें तो बीते दिन जारी किए गए पिछले 24 घंटे के आंकड़ों के अनुसार राजधानी पटना में 151 नए कोरोना के मामले आए हैं। इसके बाद राज्य भर में कुल कोरोना वायरस संक्रमित मामले 2375 पर पहुंच गई है। देश भर की बात करें तो आज यानी सोमवार को जारी किए गए पिछले 24 घंटे के आंकड़ों के अनुसार कुल 16,935 नए कोरोना के मामले सामने आए हैं। इसके बाद देश भर में कुल कोरोना संक्रमित मामले 1,44,264 पर पहुंच गई है। हालांकि डरने की बात नहीं है, देश भर में कोरोना रिकवरी रेट 98.47% है। लेकिन आपको सलाह दी जाती है कि अगर आपने कोरोना वैक्सीन के दोनों डोज ले चुके हैं और दूसरा डोज लेने की अवधि 6 महीने पूरी हो चुकी है तो आप प्रिकॉशन डोज अवश्य लगा लें, यह बिल्कुल मुफ्त है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब में कमेंट सेक्शन में लिखकर दिया था। जिन्होंने पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है शंकर मुखिया, रंजीत मिश्रा, कुमार कौशल सिंह, मुकेश कुमार, रवि कुमार राज, कविता कुमारी, ऑफिशियल प्रेम यादव, मोहम्मद नौशाद, अजय कुमार पासवान और मोहम्मद तबिश। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है कि ईशान किशन के जन्मदिन पर आप उन्हें क्या संदेश देना चाहेंगे? अपना जवाब हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही। बिहार की तमाम खबर के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. धन्यवाद।